Hello friends, welcome back to electrical fever, एक ऐसा बुखार जो आपको कभी नहीं होने देगा बीमार। तो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। एक ऐसी Lights जो आप बहुत ही जगहों पे देखते हो, बहुत ही अट्रैक्टिव लगती हैं आपको, बहुत ही डिफरेंट कलर्स में वो अवेलेबल होती हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Neon Lights के बारे में, बहुत ही कलरफुल, ब्राइटफुल, अट्रैक्टिव Lights. इनके बारे में हम देखेंगे कि ये क्या होती हैं, कैसे काम करती हैं, कैसे इनमें हम डिफरेंट डिफरेंट कलर्स बना सकते हैं, और आखिर में हम देखेंगे कि कैसे इसकी इन्वेंशन हुई, कौन-कौन इसके इन्वेंटर्स थे। तो ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो जल्दी से शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Neon Lights के साथ। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Neon Lights होती हैं। ये आप जो आप पिक्चर्स में देख सकते हो अपनी right hand, right hand side screen पे, ये जो आपको Lights दिख रही हैं ये सारी Neon Lights हैं। काफ़ी attractive, colourful, bright, focus lights होते हैं जिनको आप बहुत ही दूर से डिस्टेंस से देख सकते हो ताकि आपका ध्यान उस तरफ जा पाए। ज़्यादातर ये Lights हमारी एडवर्टीजमेंट बोर्ड्स में यूज़ होती हैं या किसी कैफेज, रेस्टोरेंट्स में यूज़ होती हैं फॉर अट्रैक्टिवनेस, ताकि लोगों का ध्यान एकदम आकर्षित हो सके, उनकी तरफ फोकस जा सके। तो इस फोकस के कारण ये वाली Lights हमारी एयरपोर्ट लैंडिंग स्ट्रिप्स पे भी यूज़ होती हैं, ताकि जो हमारा पायलट है उसका फोकस दूर, दूर से ही उस लैंडिंग स्ट्रिप के ऊपर बन जाए और आराम से उसी जोन में हमारा, अ, जो प्लेन है वो लैंड करा पाए हम। तो ठीक है, ये हमारी Neon Lights होगी, काफ़ी कलरफुल, अट्रैक्टिव और ब्राइट कलर्स होते हैं, वेरियस डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल होती है Neon लाइट। और ये कैसे वेरियस कलर्स में अ, अवेलेबल होती है वो हम आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। तो जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि ये Neon लाइट, Neon लाइट से हमें समझ आ रहा है कि इसके अंदर पक्का Neon गैस प्रेजेंट है। अब Neon गैस किसमें प्रेजेंट होती है, तो आप ये देखेंगे जैसे हमारी ये ट्यूब्स हैं, ये ग्लास की ट्यूब्स होती हैं, इनके अंदर हमारी Neon light, Neon gas field की होती है अंडर लो प्रेशर। ठीक है, अब Neon गैस ही क्यों? Neon गैस हमारी नोबल गैस होती है, हमें पता है। नोबल गैस का मतलब है कि वो और किसी गैस के साथ हमारे, अ, रिएक्ट नहीं करेंगी, रिएक्ट नहीं करेंगी तो एक इनर्ट एटमॉस्फेयर क्रिएट करके रखेंगी। ये इनर्ट एटमॉस्फेयर क्रिएट करके रखेंगी तो हमने इसके अंदर, इसको ट्यूब के अंदर फिल कर दिया तो इसके अंदर और भी कोई रिएक्शन अंदर कोई टेक प्लेस नहीं करेगी, कोई भी रिएक्शन नहीं होएगी। इसलिए हमारा ये काफ़ी सेफ कंपाउंड है जो हम यूज़ कर सकते हैं। और हमारी ये Neon Lights एलईडी से ज़्यादा रिलायबल होती हैं, इसलिए हम इनको एयरपोर्ट्स पे यूज़ करते हैं ताकि लैंडिंग में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो ये बेसिक हमारा ओवरव्यू हो गया है Neon Lights का। और ये हमारी डिफरेंट कलर की Neon Lights हमारी अवेलेबल होती हैं, बिल्कुल एकदम ब्राइट ग्लो के साथ। अब हम देखते हैं कि ये Neon लाइट काम कैसे करती है, कि एक Neon गैस को यूज करके हम लाइट कैसे लेके आ रहे हैं। ठीक है, तो लाइट लेके आने का हमारा बेसिक फंडा है कि हम Neon गैस को एक इतनी हाई अमाउंट ऑफ वोल्टेज देते हैं, मतलब जिससे कि कम से कम आप ये जो टर्मिनल्स देख पा रहे हो, ये Neon लाइट के टर्मिनल्स हैं, ग्लास ट्यूब के अंदर हमारी गैस फिल की हुई है, तो इस टर्मिनल्स पे हम एक हाई अमाउंट ऑफ वोल्टेज देते हैं, अराउंड 15,000 वोल्ट्स। आप इतनी एक इनफ एनर्जी प्रोवाइड करें इसके अराउंड 15,000 वोल्ट्स हम जब इसके टर्मिनल्स पे, अ, देते हैं तो Neon गैस जो, जो एटम होता है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन फ्री करने लायक हम उसमें एनर्जी दे रहे हैं। उसके अंदर इतनी एनर्जी हमने पुश कर दी है कि वो उसके एक आउटर, अ, अ, आउटर हमारा जो उसका ये सर्कल होता है हमारा, जिसके अंदर हमारे इलेक्ट्रॉन्स रोटेट करते हैं, तो उसके अंदर से हम एक आउटर इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर दें, इतनी इनफ एनर्जी हमें देनी पड़ती है। अगर हम इतनी इनफ वोल्टेज नहीं देंगे तो हमें एक, अ, इतनी एनर्जी, अ, सफिशिएंट एनर्जी प्रोवाइड नहीं होगी कि जिससे हमारा इलेक्ट्रॉन फ्री हो पाए उस Neon गैस के एटम से। अगर इलेक्ट्रॉन हमारा फ्री नहीं होएगा तो हमारा प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो पाएगा, तो हमें उ-, उतने कम एनर्जी देने का कोई सफिशिएंट बेनिफिट नहीं नजर आ रहा है हमें, ठीक है। तो एक हमें एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वोल्टेज, एक मिनिमम अमाउंट ऑफ वोल्टेज इसको देनी पड़ती है जिससे हमारा इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाए और हमारा प्रोसेस स्टार्ट हो सके। अब उस एक मिनिमम अमाउंट ऑफ वोल्टेज से उसको एक सर्टेन काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड होएगी इलेक्ट्रॉन को, जिससे वो उसका एटम का एटमॉस्फेयर छोड़ के फ्री हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही हमारा इलेक्ट्रॉन Neon गैस के एटम से फ्री होता है तो Neon गैस के, अ, अ, Neon गैस का जो एटम है उसके अंदर एक, अ, अ, एक फिक्स नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से कम इलेक्ट्रॉन्स हो गए। देयरफॉर जो हमारा Neon गैस का एटम है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है और हमारा जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिवली चार्ज होता ही होता है, नेगेटिव है हमारा, ठीक है। अब Neon गैस के अंदर भी एक पॉजिटिव टर्मिनल है, एक नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक, जो हमारी TubeLight है, तो उसके अंदर एनोड और कैथोड, तो हमारा जो अब, अ, एनो, अ, Neon गैस का एटम है जो पॉजिटिवली चार्ज हुआ है वो नेगेटिव साइड की तरफ, नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होने लग जाता है, और हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन है नेगेटिवली चार्ज वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होने लग जाता है, जिसके कारण हमारा ये एक प्लाज्मा टाइप सर्किट बन जाता है चार्ज पार्टिकल्स के कारण, जो जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं। एक इधर चला गया, एक इधर चला गया, जिसके कारण हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाता है और उसके अंदर लाइट ग्लो होनी शुरू हो जाती है। अब, अब इसमें देखते हैं कि लाइट कैसे आ रही है। अब जब हमारा एक फ्री इलेक्ट्रॉन्स फ्री होंगे Neon गैस के एटम से, ठीक है, तो उनके अंदर एक सफिशिएंट काइनेटिक एनर्जी आएगी कि जिसके वो मूव हो रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं पॉजिटिव साइड और नेगेटिव साइड की तरफ, ठीक है। तो अब रास्ते में फ्री इलेक्ट्रॉन्स इधर जा रहे हैं, पॉजिटिव साइड हमारे जो हमारे, अ, पॉजिटिव Neon एटम्स है वो इधर जा रहे हैं, ठीक है, जिनको हम कटायंस कह रहे हैं, ठीक है। तो अब रास्ते में इनकी ये रास्ते में कोलाइड करेंगे, ठीक है। जब कोलाइड करेंगे तो उस-, उसके कारण कुछ एनर्जी रिलीज होगी, और जो एनर्जी रिलीज होती है वो हमारी एनर्जी हीट की फॉर्म में रिलीज होती है। तो साथ ही साथ हमें हीट और लाइट दोनों मिल रही है, ठीक। ये तो हो गया कि अब Neon गैस में, अ, Neon Lights में हीट कैसे आ रही है। प्लस अब देखते हैं कि लाइट कैसे आ रही है इसके Neon गैस के अंदर। अब हमने देखा कि हमने इसको वोल्टेज, अ, वोल्टेज दी जिसके कारण हमारा इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके हम उसका, अ, Neon गैस का एटमॉस्फेयर छोड़ गया। अब एक अ, जो उसका आउटर वो था हमारा सर्कल जिसमें, अ, हमारे एटम्स इलेक्ट्रॉन्स रोटेट कर रहे हैं, उसमें एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया, आउटर शेल में हमारा एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया। अब जो नीचे वाले शेल में इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको भी एनर्जी मिली है, तो वो वाला इलेक्ट्रॉन अब एनर्जी के कारण अपना इनर शेल छोड़ के आउटर शेल में एक्साइट हो सकते हैं। तो वो हमारा जो मान लीजिए ये वाले शेल में हमारा एक इलेक्ट्रॉन था, आउटर शेल से एक इलेक्ट्रॉन निकल के फ्री हो गया, इस इस शेल में अब एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इस एक इलेक्ट्रॉन की कमी को फिल करने के लिए हमारे इनर शेल से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके आउटर शेल में जा सकते हैं। जब एक इनर शेल से हमारा इलेक्ट्रॉन जंप करके आउटर शेल में जाता है तो उस इलेक्ट्रॉन को हम एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब वो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन जो है हमारी अब हायर एनर्जी स्टेट में चला गया। अब उसकी मर्जी है, अब वो अगर अपनी इनिशियल एनर्जी लेवल मतलब इनिशियल एनर्जी लेवल में अगर आना चाह रहे हैं तो वो आ सकता है। जब एक इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में जंप करता है तो एक लाइट का फोटोन एमिट करता है। जैसे कि Neon लाइट, Neon गैस के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जब वो हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में जंप करते हैं तो वो रेड लाइट का फोटोन एमिट करते हैं, जिसके कारण हमारी Neon गैस के अंदर बेसिकली लाइट हमें एमिट होती दिखती है। ठीक है, तो ये बेसिक फंड है हमारा लाइट एमिट करवाने का Neon गैस के एटम्स में से। ठीक है, और ये जो कलर है फोटोन का वो डिपेंड करता है कि हमारे कितना इलेक्ट्रॉन एनर्जी रिलीज कर रहे हैं। सपोज हमारे जिसमें अगर आप इसमें देखें तो चार एनर्जी लेवल्स दिख रहे हैं। अगर बिल्कुल लोअर एनर्जी लेवल से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके बिल्कुल हायर एनर्जी लेवल में जा रहा है तो मतलब उसके पास बहुत ज़्यादा एनर्जी है। अब वो उतनी ही एनर्जी रिलीज करके अपने इनिशियल वाले शेल में वापस आएगा। जब वो उतनी ही एनर्जी रिलीज करेगा तो उसके पास ज़्यादा इंटेंसिटी का लाइट लाइट का फोटोन हमारा एमिट होएगा, रेदर देन अगर वो आउट फोर से अगर आउट बिल्कुल आउटर वाले से बिल्कुल थो उसके जस्ट इमीडिएट वाले शेल में अगर जंप करे तो उसके लिए कम एनर्जी चाहिए, तो वो कम एनर्जी का फोटोन रिलीज करेगा तो उसकी इंटेंसिटी ऑफ लाइट कम होएगी, तो कलर वेरिएट होने लग जाते हैं ऐसे। और सिमिलर जैसे Neon गैस का जो एटम इलेक्ट्रॉन है जो वो एनर्जी रिलीज कर रहा है तो रेड कलर का फोटोन मिल रहा है हमें। वैसे ही अगर हम Neon गैस की जगह अगर और कोई इनर्ट गैस यूज करें Like Argon, क्रिप्टन, तो उनका कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इलेक्ट्रॉन अलग होएगा, तो उनका कलर अलग होएगा, वो अलग कलर का फोटोन रिलीज करेंगे, जिसके कारण हमें मल्टीपल वैरायटी ऑफ कलर्स मिलते हैं हमारे Neon गैस की लाइटिंग्स के अंदर। तो ये बेसिक फंड है, हमें सिर्फ क्या करना है, एक, एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वोल्टेज देनी है, सपोज 15,000 वोल्ट्स, जिसके कारण हमारा Neon गैस के एटम से एक इलेक्ट्रॉन फ्री होएगा। Neon गैस का एटम हमारा पॉजिटिवली चार्ज होएगा जिसको हम कैटायन बोलेंगे, और फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। अब ये दोनों जो हमारा कैटायन है वो नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होएगा, जो हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन है वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होएगा, जिसके कारण हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और हमारी लाइट ग्लो करनी शुरू होएगी। और लाइट ग्लो करने का फंडा ये है कि जब हमने इतनी ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करी है तो इसको एक बार हमारे इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट होके आउटर एनर्जी शेल में चले जाएंगे। तो जब हम इतनी सारी वोल्टेज को कंट्रोल कर लेंगे, जैसे हमने TubeLight में देखा था कि हमने बैलेंस लगाई हुई है वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए, तो वैसे सिमिलरली इसमें भी बैलेंस प्रेजेंट होती है वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए। तो इनिशियल वोल्टेज प्रोवाइड करने के बाद हम बैलेंस हमारी क्या है उसको एक नॉर्मल रेंज में ले आती है वोल्टेज को, जिसके कारण हमारे इलेक्ट्रॉन्स अब जो आउटर शेल में चले गए थे वो अब इनर शेल में वापस आना चाहते हैं। तब वो जब इनर शेल में वापस आते हैं तब वो एक फोटोन एमिट करते हैं, जिसके कारण हमें लाइट मिलती है। ठीक, और इसमें बैलेस्ट प्रेजेंट होती है, बैलेस्ट का हमने फंक्शन समझ लिया और कैसे हमने लाइट एमिट हो रही है वो भी हमने देख लिया। अब हम देखते हैं कि Neon Lights के अंदर हम डिफरेंट Lights के कलर कैसे प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि Neon का, Neon के इलेक्ट्रॉन का कलर तो सिर्फ हमें रेड फोटोन दे रहे हैं, बट हम ये देख सकते हैं कि हमारे पास वैरायटी ऑफ कलर्स हैं। रेड है, ब्लू है, ग्रीन है, व्हाइट है, पिंकिश है, ऑरेंज है, येलो है। ये सारे कलर्स कैसे प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो इनके तीन चार मेथड्स हैं इनको प्रोड्यूस करने के। फर्स्ट ऑफ ऑल हम सबसे ईजी मेथड है कि आप मिक्सचर ऑफ गैसेज यूज करिए। अगर आप मिक्सचर ऑफ गैसेज यूज करेंगे तो अलग-अलग कलर के फोटॉन्स डिफरेंट गैसेज से निकलेंगे, तो अलग-अलग फोटॉन्स जब हमारे मिक्स हो जाएंगे तो हमें एक डिफरेंट कलर ऑफ लाइट मिलेगी, ठीक। तो क्योंकि हर एक नोबल गैस का अपना कैरेक्टरिस्टिक कलर होता है, तो हमारा वो अलग-अलग Lights हमारी एमिट होने लग जाएगी। फॉर एग्जांपल देखें तो हीलियम हमारा पिंक ग्लो करता है, क्रिप्टन ग्रीन ग्लो करता है और Argon हमारा ब्लू ग्लो करता है। तो इस चीज़ को हम यूज करके मिक्सचर ऑफ गैसेस को यूज करते हैं हम डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। दूसरा मेथड है, जैसे कि हमने TubeLight में देखा था कि मरकरी के आयंस हमारे रिलीज होते हैं, तो वो फॉस्फोरस जो फॉस्फोरस कोटिंग की होती है हमारी TubeLight के ऊपर, उसके साथ कोलाइड करके वो व्हाइट कलर की लाइट प्रोड्यूस करते हैं। सिमिलरली अगर हम फॉस्फोरस कोटिंग Neon Lights के ऊपर भी कर दें तो जो हमारे फोटोन का कलर है वो जब स्ट्राइक करेगा उसके ऊपर वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो उस चीज के कारण भी हम जो है हमारी कोटिंग्स यूज कर सकते हैं। तो Neon लाइट, अब Neon Lights में ज्यादातर Neon गैस हम यूज नहीं करते, हम Neon गैस की जगह हम ज्यादा से ज्यादा different colour of coatings prefer करते हैं, ताकि उन कोटिंग्स के, के साथ हमारा फोटोन को कोलाइड करके हमें डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट की लाइट हमें दे, ठीक है। और तीसरा है हमारा, अगर हम इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल कंट्रोल कर सकें, जैसे कि हमने देखा कि वो इनर शेल से आउटर शेल में जंप कर रहा है, तो अगर हम किसी तरीके से उस इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल मतलब उसकी एनर्जी कंट्रोल कर सकें, लाइक वो फर्स्ट शेल से लास्ट शेल में जाए या सेकंड शेल में लास्ट शेल से जाए, तो उस चीज़ को अगर हम कंट्रोल करें तो हमें वेरियस वैरायटी ऑफ कलर्स मिलेंगे। तो उस चीज़ को भी कंट्रोल करके हम various colour of Neon lights produce कर सकते हैं। तो हमने इसमें बेसिक हमारी ऑब्जर्वेशन ली है कि आजकल Neon गैस को ज़्यादा प्रेफरेबल नहीं माना जाता, तो इसकी जगह मिक्सचर ऑफ गैसेज यूज़ करी जाती हैं, या फिर हम different colour of coatings use करते हैं ताकि हमें वैरायटी ऑफ कलर्स मिले, या हम सिर्फ इलेक्ट्रॉन की जो एक्साइटेशन है उसको कंट्रोल करते हैं ताकि हमें स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट मिले, हमें डिफरेंट वैरायटी ऑफ Lights मिले। तो ये बेसिक फंडा था हमारे इलेक्ट्रो Neon Lights का, क्या होती हैं, कैसे काम करती हैं, कैसे डिफरेंट कलर्स प्रोड्यूस किए जाते हैं। मोर ओवर इसमें हम देखते हैं कि अलग-अलग कलर्स कौन-कौन से प्रोड्यूस किए जाते हैं। तो जैसे हमारा पिंकिश वाइट या वाइट कलर के लिए हम हीलियम गैस यूज करते हैं, ठीक, और क्रिप्टन के लिए वाइट क्रिप्टन यूज करते हैं तो हमें वाइटिश ग्रीन लाइट मिलती है, जेनॉन गैस यूज करते हैं तो ब्लूइश वाइट लाइट यूज करती है, मिलती है। तो अगर हम इनका मिक्सचर यूज करें तो अलग-अलग कलर की हमें Lights मिलेंगी। Neon Lights होती है हमारी ब्राइट अट्रैक्टिव Lights, दूसरे एक बहुत ही दूर से किसी का फोकस लेने के लिए।
जो होती हैं वो Lights Neon Lights होती हैं, इनमें Neon गैस प्रेजेंट होती है under low pressure. Neon lights काम कैसे करती हैं? Neon Lights काम करने का फंडा ये है कि हम उसको एक sufficient amount of high voltage provide करते हैं, जिसके कारण हमारा इलेक्ट्रॉन एक्साइट, उससे एक्साइट होकर फ्री हो जाते हैं, जिसके कारण हमारा सर्किट कंप्लीट होता है, कैटायंस और इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं positive terminal to negative terminal attraction के कारण। और उसके बाद जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो रहे थे वो एनर्जी लेवल्स के अंदर जंप करके रहते हैं, जिसके कारण हमारे फोटॉन्स एमिट होते हैं। तो ये बेसिक हमारा फंडा है Neon लाइट का वर्क करने का। डिफरेंट कलर्स के लिए हम यूज कर सकते हैं different mixture of gases, different colour of coatings और प्लस हमारा एक्साइटेशन कंट्रोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो उसके बाद आता है कि who is called as father of fluorescent lights. तो ये एक फ्लोरोसेंट Lights की टाइप है। तो फ्लोरोसेंट Lights हमारी किसने सबसे पहले इन्वेंट करी थी? तो वो हमारे साइंटिस्ट थे हेनरिच गेजलर, जिन्होंने 1857 में फ्लोरोसेंट Lights का कॉन्सेप्ट देखा था और उन्होंने सबसे पहले फ्लोरोसेंट लाइट प्रोड्यूस करी थी वर्ल्ड की। और उसके बाद Neon लैंप, Neon लैंप इतनी बढ़िया इन्वेंशन जो है हमारी, वो विलियम रैमसे और मॉरिस डब्ल्यू ट्रेवर्स ने नाइनटीन, 1898 में करी थी, जिसके कारण हम Neon Lights का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा मल्टीपल चीज़ों में करते आ रहे हैं। TubeLights में भी हमने देखा था कि उसमें Neon लाइट प्रेजेंट होती है हमारी स्टार्टर सर्किट के अंदर। ठीक, तो यहाँ पे हम अपना टॉपिक एंड करते हैं। Thank you, stay tuned with me. मैं आपका होस्ट और दोस्त हर्षल जिंदल ऐसे ही आपके लिए अमेजिंग टॉपिक्स लेते आता रहूँगा। Like, Share और Subscribe करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपको लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं, कोई कमी है वो भी बताएँ और कोई आपका सजेशन है वो भी हमें दें, तो हम आपको उस टॉपिक के ऊपर एक बढ़िया लेक्चर तैयार करके देंगे। Thank you, stay tuned with me. मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट सैटरडे। बाय।